Everyone, Jai Hind and welcome to the platform of BYJU'S Exam Prep, the most comprehensive preparation app for all exam. My name is Bhanwar Singh Surem, XND 115 course and आप सभी का स्वागत है BYJU'S Exam Prep के प्लेटफॉर्म पर। देखते हैं कौन-कौन मेरे साथ लाइव है। अगर आप लाइव हैं जल्दी आप टाइप इन कीजिएगा एंड मेरे को बताएगा कि आप लोग लाइव हो चुके हैं, प्लस ये सेशन आप लाइव देख रहे हैं। ऑलराइट, तो टाइप इन करते रहें एंड मेरे को बताते रहें that you are live and you are watching this session. आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं आपका Important Lakes को। Will be discussing the important lakes, उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, इस सेशन में तो जल्दी टाइप इन करते रहें एंड मेरे को बताते रहें कि आप लोग लाइव हो चुके हैं, प्लस ये सेशन आप लाइव देख रहे हैं यूट्यूब पर मेरे साथ। ऑलराइट, तो मेघा जय हिंद, who else is here, please type in the message, let me know that you watching this session live. जल्दी से टाइप इन करते रहें एंड मेरे को बताते रहें। मेघा जय हिंद, who else is here, जल्दी से टाइप इन कीजिएगा, मेरे को बताएगा कि आप लोग लाइव हैं। आज हम बात करने वाले हैं लेक्स की। लेक्स बहुत इंपॉर्टेंट आपका जो है टॉपिक है। अगर हम बात करते हैं we talk about the UPSC, तो यहां से आपका क्वेश्चन पक्का बनता है, क्वेश्चन पक्का आता है, right. And Aryan good evening, जय हिंद, सत्यम जय हिंद, who else is here, please type in the message and let me know, and do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी करते रहे सेशन को। ऑलराइट, तो जल्दी से लाइक कीजिएगा एंड जल्दी से शेयर कर दीजिएगा सेशन को, और फिर हम शुरू करते हैं। तो Important Lakes हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं, और सिर्फ आपका जो है लेक्स, ना सिर्फ आपका जो है इंडियन लेक्स बल्कि आपका वर्ल्ड की जो आपका Important Lakes है वो भी हम यहां पर डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपका अगर मैं बात करूं आपका, तो I will be talking about कि I am conducting a complete live interactive workshop. एक पूरी कंप्लीट लाइव इंटरैक्टिव वर्कशॉप मैं आपके साथ कंडक्ट करने वाला हूं, जहां पर हम बात करेंगे road map to secure all India rank 1 in CDS 1 2024 exam. अगर आपने इसको अभी तक जो है Register नहीं किया है, जल्दी से आप Register कर दीजिएगा। आज रात को 9 बजे मैं आपके साथ लाइव हूंगा। ऑलराइट, एंड, uh, चौबे हेलो। ऑलराइट, इसी के साथ साथ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, that is आपका जो है कंप्लीट लेक्स को हम यहां पर डिस्कस करेंगे। ये 7 पीएम ऑन ऐप, इससे रिलेटेड आपका जो है will have the quiz, quiz आपका कंडक्ट होगा Aryan. And good evening Kavita and Aruhi, hello Satyam, yes today will have the quiz. Alright, अब अगर मैं बात करूं आपका, तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर जो हमें पता होना चाहिए जब भी, भी हम लेक्स को पढ़े, वो ये पता होना चाहिए आपका कितने प्रकार की या किस टाइप की आपका लेक्स जो है वो आपका होती है। तो जब हम लेक्स की बात करते हैं तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ लेक्स जो आपका होती है, वी हैव टेक्टोनिक लेक्स, ठीक है। टेक्टोनिक लेक्स जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, टेक्टोनिक ये आपका क्यों बनती है, ये बनती है आपका जो है we have the tectonic plates, ठीक है। हमारी जो प्लेट्स हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स है, उनमें जो भी चेंजेस आते हैं उनकी वजह से आपका इन लेक्स का फॉर्मेशन होता है और इसलिए इनको टेक्टोनिक लेक्स कहा जाता है, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल है आपका सो मोरीरी है आपका लद्दाख में, और आपका पंगोंग सो है जो आपका लद्दाख में है, दे आर टेक्टोनिक लेक्स, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें नेक्स्ट टाइप ऑफ लेक की, तो हमारी जो है क्रेटर लेक्स होती है। क्रेटर लेक, क्रेटर मतलब गड्ढा, ठीक है, कोई भी गड्ढा आपका जो है बन जाए, ठीक है, को-, कोई भी आपका डिप्रेशन बन जाए। अब ये डिप्रेशन जो है वो आपका जो है, अ, दो रीजन से बन सकता है।
या तो आपका जो है वॉल्केनिक क्रेटर हो, ठीक है, वॉल्केनिक क्रेटर, क्रेटर मींस आपका वॉल्केनो का जो माउथ होता है, ठीक है, वो आपका अपने आप में क्या होता है, दैट इज अ डिप्रेशन, और उसमें अगर आपका जो है पानी भर जाए तो वो क्रेटर लेक बन जाती है। इसी के साथ साथ अगर कोई मीटियोराइट यानी कि कोई उल्का पिंड अगर आपका जो है अर्थ से टकराता है तो वो भी आपका क्या करता है, क्रेटर बना देता है और उसकी वजह से क्रेटर लेक बनती है। जैसे इंडिया में आपका लोनार लेक है जो कि महाराष्ट्र में है, ठीक है, बुल्दाना में, वो आपका क्रेटर लेक है। इसी के साथ साथ ग्लेशियल लेक्स होती है जो कि आपका ग्लेशियर्स की वजह से बनती है। एग्जाम्पल है जैसे आपका गंगूबल लेक है, ठीक है, वी हैव गंगूबल लेक, वो आपका जो है दैट इज, अगर हम बात करें गंगूबल लेक जो है वो आपका क्या है, दैट इज बेसिकली कश्मीर में है और वो आपका एक ग्लेशियल लेक है, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें आपका तो नेक्स्ट जो आपका टाइप ऑफ लेक होती है वो है आपका fluvial lakes. We have fluvial lakes also. Fluvial मतलब आपका रिवर्स से इनका फॉर्मेशन होता है, ठीक है, इनका फॉर्मेशन किससे होता है, रिवर्स से आपका जो है बनती है। बेसिकली आपका ऑक्सबो लेक होती है, ठीक है, जैसे आपका गोगा बील है और कन्वर लेक है जो कि आपका बिहार में लोकेटेड है। फिर एओलियन लेक्स होती है जो कि आपका विंड्स के एक्शन से बनती हैं। बेसिकली विंड्स के एक्शन से पवन द्वारा निर्मित आपका झीलें होती हैं, जैसे ढांड है ये आपका राजस्थान में लोकेटेड है। <clears throat> प्लस आपका डिसोल्यूशन लेक्स होती है, नाम से पता चल रहा है ये जो लेक होती है बेसिकली आपका क्या होता है, आपका जो है डिसॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। बेसिकली जैसे आपका लाइमस्टोन रीजन है वहां पर आपको इस टाइप की लेक्स मिलेंगी। Like for example Bhimtal lake है आपका जो है इन उत्तराखंड, वो आपका डिसोल्यूशन लेक है। एंड फिर लैंडस्लाइड लेक होती है जो कि आपका लैंडस्लाइड्स की वजह से आपका बनती है, ठीक है, जहां पर भी आपके लैंडस्लाइड्स होते हैं उसकी वजह से आपका इनका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। Like for example Gona lake है गढ़वाल में आपका उत्तराखंड में। और आपका लगून लेक्स होती है, लगून जो है ये आपका कोस्टल रीजन में आपका फॉर्मेशन होता है। Like for example Chilka lake है उड़ीसा में, पुलिकट है आपका आंध्र प्रदेश में, और केरला में आपका जो है वेमनांद है। ध्यान रखिएगा बेटा, जो आपका लगून्स होती हैं या फिर ब्लैक वाटर लेक्स होती हैं, इनको केरला में आपका कयाल भी कहा जाता है, ठीक है, they are known as kayal in Kerala, ध्यान रखिएगा, ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है इनको कयाल कहा जाता है, कहां पर, इन केरला। ऑलराइट, अब अगर हम बात करते हैं आपका तो let's talk about the important lakes of the world. आपका इंपॉर्टेंट लेक्स कौन कौन सी आपका वर्ल्ड में, वो हम एक बार यहां पर देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट लेक्स की अगर मैं बात करूं आपका तो इंपॉर्टेंट लेक्स आप यहां पर देख सकते हैं। सबसे पहले हम बात करें कैस्पियन सी की। कैस्पियन सी आप देख सकते हैं, ठीक है, इसकी लोकेशन आप देख सकते हैं। ये हालांकि कहलाई तो जाती है आपका क्या आ, जो है when we talk about the Caspian Sea, ये आपका सी कहलाई जाती है, but actually this is a lake, ठीक है, सिर्फ इसका साइज बड़ा है इस वजह से इसको सी कहा जाता है। ये आपका लार्जेस्ट लेक है आपका वर्ल्ड की, ठीक है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट लेक है। और साथ ही साथ आप अगर मैप में देखें तो आप इसकी लोकेशन भी देख सकते हैं, कहां कहां पर किन किन आपका नेशंस को ये आपका टच करती है, ठीक है। अगर हम बात करें कजाकिस्तान को टच करती है, आप यहां पर देखें तो we have Kazakhstan over here, कजाकिस्तान को टच कर रही है। इसी के साथ साथ आपका तुर्कमेनिस्तान है, ठीक है, तुर्कमेनिस्तान को टच करती है। इधर आप अगर देखेंगे तो ईरान को, ईरान के साथ इसकी बाउंड्री टच हो रही है। इधर वी हैव अजरबैजान और साथ ही साथ इधर आप देखेंगे तो रशिया है। तो आप देखेंगे इन कंट्रीज को इसकी जो आपका जो बाउंड्रीज हैं ये आपका इसको टच कर रहे हैं, ठीक है। कजाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान, ईरान, अजरबैजान और रशिया। ऑलराइट, तो अजरबैजान, रशिया, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और ईरान, इसके साथ कैस्पियन की बाउंड्रीज टच होती हैं। इसके बाद फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें आपका, तो नेक्स्ट आपका जो लेक है वो है आपका लेक सुपीरियर, ठीक है। लेक सुपीरियर की अगर बात करें तो लेक सुपीरियर आपका जो है that is there in Canada. Canada में आपका जो है लोकेटेड है, यूएस और कनाडा के आपका जो है बेसिकली बाउंड्री पे आपका लोकेटेड है और सेकेंड लार्जेस्ट लेक है ये ऑफ द वर्ल्ड. इसी के साथ साथ अगर हम बात करें लेक विक्टोरिया है, आप यहां पर देख सकते हैं वी हैव लेक विक्टोरिया, और ये जो लेक विक्टोरिया है ये आपका लोकेटेड है इन अफ्रीका, और अफ्रीका में अगर आप देखें तो ये आपका जो है युगांडा है, युगांडा के साथ साथ कीनिया और तंजानिया इनको टच कर रही है, ठीक है। युगांडा, कीनिया, साथ ही साथ वी हैव तंजानिया, इनके साथ बाउंड्रीज टच होती है लेक विक्टोरिया की। जय हिंद जितेंद्र। ऑलराइट, इसके बाद फिर हम नेक्स्ट लेक की बात करें तो next lake is Great Lakes, जो कि आपका यूएस में आपका लाई करती है, यूएस और कनाडा के बीच में। वर्ल्ड का आपका जो है इंडस्ट्रियलाइज्ड रीजन्स में आपका जो है इसका नाम आता है, काफी इंडस्ट्रियलाइज्ड रीजन है ये आपका पूरा कंप्लीट ग्रेट लेक्स रीजन जो है। और अगर हम यहां पर देखें तो आपका पांच लेक्स है, इनकी लोकेशन भी आप देख सकते हैं। लेक सुपीरियर है, ये आपका कनाडा और साथ ही साथ आपका यूएस के बीच में है। फिर लेक ह्यूरॉन जो है ये भी आपका जो है कनाडा और यूएस के बीच में है। बाकी लेक मिशिगन है, लेक ईरी है और लेक ओंटारियो है। तो ये पांच लेक्स जो है, अगर हम बात करें आपका दीज फाइव लेक्स, इनको ग्रेट लेक्स कहा जाता है और ये आपका यूएस में दैट इज देयर, ठीक है, यूएस में लोकेटेड है। इसके बाद फिर नेक्स्ट आपका जो है बात करें अरल सी की, तो अरल सी की लोकेशन आप देख सकते हैं कजाकिस्तान और नीचे है आपका उज्बेकिस्तान। कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच में आपका अरल सी लोकेटेड है, ठीक है। अरल सी जो है उसका लोकेशन आप देख सकते हैं। ऑलराइट, ये भी आपका जो है that is also a type of lake. इसके बाद फिर नेक्स्ट हम बात करें अरल सी के बाद, फिर then we have the Lake Tanganyika. बहुत इंपॉर्टेंट है लेक टंगानिका। अगेन आप यहां पर देख सकते हैं इसकी जो लोकेशन है ये भी आपका जो है अफ्रीका में लाई करती है। और अगर मैं बात करूं लॉन्गेस्ट लेक है, आप देख सकते हैं काफी लंबी लेक है। Good evening Ankur. Yes, Holmes is a trick for Great Lakes, बिल्कुल ठीक है। अगर मैं बात करूं आपका टंगानिया का, ये वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट लेक है और टंगानिया का अगर आप देखें तो ये कौन कौन सी कंट्रीज को टच कर रही है। इधर आप देखेंगे तो बुरुंडी है, वी हैव बुरुंडी, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप देखें तो इसके साथ जो है आपका जो है वी हैव तंजानिया जो कि आपका टच हो रहा है, ठीक है, we have Tanzania also, Tanzania आपका टच होता है। प्लस अगर आप यहां पर देखेंगे तो we have Zambia also, Zambia इसके साथ टच होता है।
ठीक है, और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो है वो इधर है, ठीक है, जो आपका इसके साथ टच हो रहा है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, ठीक है। तो ये आपके जो देश है ये आपका इसके साथ टच होते हैं, ठीक है। तंजानिया है, साथ ही डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है, बुरुंडी है और आपका जाम्बिया है। ये चारों जो है टंगानिका के साथ आपका जो है लगे हुए हैं, ठीक है। इसके बाद फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेक जो है that is lake Baikal. ये आपका रशिया में लाई करती है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो लेक बैकाल है ये आपका डीपेस्ट लेक है हमारे वर्ल्ड की। It is deepest lake of the world. सबसे आपका जो है गहरी आपका लेक है, यानी कि झील है विश्व की, ठीक है। इसके बाद फिर हम बात करते हैं आपका नेक्स्ट लेक न्यासा है। लेक न्यासा आपका जो है ये डिस्प्यूटेड लेक है तंजानिया, मालावी और आपका मोजाम्बिक के बीच में। आप यहां पर देखेंगे तो तंजानिया है, तंजानिया के साथ साथ इधर आपका मालावी है, इसको लेक मालावी या मालावी लेक भी कहते हैं, और इधर आपका जो है मोजाम्बिक है। तो लेक न्यासा या लेक मालावी, ठीक है। और आप यहां पर देखेंगे यहां पर एक्चुअली में इसका बॉर्डर जो है डिस्प्यूटेड है। तंजानिया जो है वो क्लेम करता है आपका बॉर्डर बिल्कुल इसके बीचों बीच से, जबकि मालावी जो है वो इसके जो है टुवर्ड्स ईस्टर्न साइड इसके बॉर्डर को क्लेम करता है। ऑलराइट, तो this is between you know आपका जो है एक डिस्प्यूटेड लेक है बिटवीन मालावी एंड तंजानिया, ठीक है। इसके बाद लेक विनिपेग की बात करें तो लेक विनिपेग जो है ये आपका कनाडा में लोकेटेड है, मैनिटोबा में, एंड वेरी इंपॉर्टेंट लेक, ठीक है। लेक विनिपेग कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, आपको पता होना चाहिए, कनाडा में लोकेटेड है, ठीक है। इसके बाद फिर हम बात करें लेक बालकश की, तो आप यहां पर देख सकते हैं कजाकिस्तान में पूरी तरीके से आपका लोकेटेड है। It is located in Kazakhstan, lake Balkhash है, ठीक है। और यहां पर आपका इली रिवर भी आपका यहां से ड्रेन करती है, इली रिवर आप देख सकते हैं, और ये यहां पर आकर मिलती है, यहां पर डेल्टा भी बनाती है, ठीक है। वी हैव इली रिवर और लेक बलकश जो है वो पूरी तरीके से कजाकिस्तान में आपका जो है लाई करती है। जय नितिन। ऑलराइट, इसके बाद फिर अगर हम बात करें आपका next important lake that is lake Titicaca. बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है लेक टिटिकाका के बारे में। लेक टिटिकाका जो है ये आपका लाई करती है बोलीविया और पेरू के बीच में। एक्चुअली में एक क्रेटर लेक है लेक टिटिकाका, ठीक है, और ये आपका जो है बोलीविया और इधर पेरू है, दोनों के बीच में आपका लाई करती है लेक टिटिकाका। ऑलराइट, इसके बाद फिर नेक्स्ट अगर बात करें आपका तो will talk about the important lakes of India. India की कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स आपका यहां पर देखेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपका इंपॉर्टेंट लेक जो है इंडिया की वो है पंगोंग सो। कई बार आपका जो है एग्जाम में आपका पूछा जाता है और बहुत बार न्यूज में भी देखने को मिलता है। चाइना के साथ इतनी सारी आपका जो है स्कर्मिशेस आपका हुई है बॉर्डर पर, वो आपका यहीं पर हुई है पंगोंग सो में। नहीं, हाईएस्ट नहीं है, ठीक है, हाईएस्ट भी मैं आपको बताऊंगा हाईएस्ट लेक कौन सी है, सिक्किम में आपका लोकेटेड है जितेंद्र। ऑलराइट, पंगोंग सो जो है बेसिकली अगर मैं बात करूं आपका तो पंगोंग सो ये आपका जो है इंडिया और चाइना या तिब्बत के बीच में। इंडिया में आपका जो है we have about one third of the lake जो कि आपका लाई करती है, ठीक है, वन थर्ड लेक ही आपका केवल इंडिया में है।
और यहां पर आपका लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो एलएसी है वो भी आपका यहां से होकर गुजरती है। यहां पर आप ये फिंगर्स देख रहे हैं, finger one, finger two, finger three, finger four. Actually में जो फिंगर्स है यहां पर आपका जो है we have a mountain range, यहां पर एक माउंटेन रेंज है जिसका नाम है आपका जो है we have Chang Chengmo range. तो ये जो चांग चेंगमो रेंज है उसके स्पर्स हैं, आप देखेंगे इसके स्पर्स एक तरीके से आपका जो है नाखून की तरह आपका स्पर्स जो है वो आपका बाहर की तरफ निकले हुए हैं और ये स्पर्स ही आपका फिंगर्स कहलाते हैं। तो टोटल जो है आठ फिंगर है यहां पर, फिंगर वन से लेकर और फिंगर एट तक। यहां पर जो एक्चुअल में अगर मैं बात करूं आपका तो इंडिया जो है वो क्लेम करता है अप टू फिंगर एट और साथ ही साथ जो चाइना है, चाइना क्लेम करता है आपका जो है अप टू फिंगर फाइव। ठीक है, ये वो कहता है कि भाई एक्चुअली में जो लाइन है वो यहां से पास होनी चाहिए। और फिंगर एट के पास ही चाइना की आपका जो है बॉर्डर पोस्ट है, ठीक है, एंड हमारी जो बॉर्डर पोस्ट है वो फिंगर थ्री के पास है। ठीक है, हमारी जो बॉर्डर पोस्ट है that is located at finger three, China की फिंगर एट के पास आपका जो है बॉर्डर पोस्ट लोकेटेड है। ठीक है, तो पंगोंग सो काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, लद्दाख में लोकेटेड है, एंडोरिक लेक है। एंडोरिक लेक होने का मतलब यह होता है कि इसमें कोई भी आउटलेट नहीं है, यानी कि इसका जो पानी है वो बाहर की तरफ आपका फ्लो नहीं करता, कोई भी आउटलेट नहीं है और ये आपका काफी इंपॉर्टेंट लेक है। ठीक है, पंगोंग सो जो कि आपका लोकेटेड है लद्दाख में। लद्दाख में ही आपका दूसरी लेक है सो मोरीरी। सो मोरीरी है, ये भी आपका लद्दाख में लोकेटेड है और साथ ही साथ ये आपका एक रामसर वेटलैंड भी है। इसी के पास सो मोरीरी के पास आपको देखने को मिलेगा सोकर। सोकर जो है ये फ्लक्चुएटिंग सॉल्ट लेक है। ठीक है, ध्यान रखिएगा बेटा, लद्दाख में ठीक है मेजरली जितनी भी आपका लेक्स होंगी ग्लेशियल लेक्स होंगी और ग्लेशियल लेक्स होने की वजह से वो आपका फ्रेश वाटर लेक होंगी। लेकिन सोकर की ये एक बहुत पिकुलरिटी है कि ये आपका जो है सॉल्ट लेक है, इसका वाटर सलाइन है, ये आपका लद्दाख में लोकेटेड है एंड साथ ही साथ ये आपका जो है एक रामसर वेटलैंड भी है। ऑलराइट, इसके बाद फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेक की बात करें तो वूलर लेक है। वूलर लेक जो है ये आपका कश्मीर में लोकेटेड है। कश्मीर की आपका जो है लेक है, काफी इंपॉर्टेंट लेक है, जम्मू कश्मीर में लोकेटेड है। लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इंडिया की। इंडिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की आपका जो है झील है जिसका नाम है वूलर लेक। टेक्टोनिक एक्टिविटी के वजह से आपका बनी थी और इसमें झेलम नदी जो है वो अपना पानी डालती है, है ना। झेलम पानी जो है यहीं से होकर आपका गुजरती है, वूलर लेक से होकर। ठीक है, वूलर लेक के साथ साथ अगर हम बात करें आपका तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेक जो है that is Dal lake. काफी इंपॉर्टेंट लेक है डल लेक आपका जो है, ये भी आपका कश्मीर में लोकेटेड है। इसको जो है कश्मीर के तख्त का या फिर आपका जो है क्राउन का आपका ज्वेल कहा जाता है एंड साथ ही साथ इसको जो है लेक ऑफ फ्लावर्स भी कहा जाता है डल लेक को। अर्बन लेक है जिसका लोकेशन है आपका जम्मू कश्मीर में। डल लेक आपका जो है नहीं, पंगोंग सो सोमोरीरी जो है वो आपका फ्रेश वाटर है, ठीक है। अगर मैं यहां पर बात करूं आपका when we are talking about the Dal Lake, Dal Lake जो है बेसिकली यहां पर आपका जो है काफी इंपॉर्टेंट है। इस बार एग्जाम में पूछा भी जा सकता है क्योंकि अभी रिसेंटली आपने देखा कि यहीं पर आपका जी ट्वेंटी का समिट जो है वो आपका किया गया था डल लेक के पास, तो काफी इंपॉर्टेंट लेक है। डल लेक से जुड़े हुए कुछ चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। एक तो यहां पर we have three different types of boats, तीन बोट्स आपका यहां पर आपका चलती हैं। कौन कौन सी जो तीन बोट्स है उनका अगर मैं बात करूं तो आपका जो है शिकारा है, ठीक है, शिकारा बोट है। इसी के साथ साथ यहां पर आपका जो है डोंगा बोट है और वी हैव डोंगा के साथ साथ आपका हाउस बोट है। तो तीन तरीके की आपकी बोट्स जो है वो यहां पर आपको दिखेंगी, ठीक है। जो शिकारा है, शिकारा बेसिकली आपका जो है ये वो बोट है जिसपे आपका जो है जो नॉर्मली आपका ट्रेड होता है, ठीक है, जो आपका मर्चेंट एक्टिविटीज आपका होती है, आपको जो है डल लेक में कुछ भी चाहिए तो वो सब चीजें आपको यहां पर मिल जाएंगी, ठीक है। एंड डोंगा जो है वो आपका एक तरीके से सोफा सेट आपका लगा होता है, सोफा सेट वाली बोट होती है। एंड हाउस बोट पूरा का पूरा आपका जो घर है वो आपका तैरता रहता है इन दी डल लेक। और आप डल लेक में आप ये तीनों बोट्स का आप जो है आनंद ले सकते हैं जब भी, भी आप कश्मीर जाएं घूमने के लिए। प्रिंसी जय हिंद। इसी के साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज यहां पर बता दूं कि यहां पर आपका जो है दो आइलैंड्स भी है, वी हैव टू आइलैंड्स. उन आइलैंड्स के नाम क्या क्या है, ठीक है। अगर हम बात करें यहां पर आइलैंड्स की तो we have two islands over here, Rupalanka and Sonalanka, ठीक है। रूपालंका और सोनालंका ये आपके दोनों आइलैंड्स जो है वो आपके यहीं पर लोकेटेड है, किसमें, डल लेक में। तो ये चीज भी ध्यान रखिएगा, ये भी आपका एग्जाम में पूछी जा सकती है बिकॉज रिसेंटली आपका डल लेक न्यूज में थी because of G twenty summit, ठीक है। इसके बाद फिर अगर हम बात करें पिचोला लेक की, राजस्थान में आपका लोकेटेड है पिचोला लेक। अगर हम बात करें पिचोला लेक जो है ये बेसिकली आपका आर्टिफिशियल लेक है, ठीक है। पिचोला लेक की अगर हम बात कर रहे हैं, it is an artificial lake जो कि आपका 1362 में इसको जो है बनाया गया था। और यहां पर आपके दो आइलैंड्स हैं, जगनिवास और जग मंदिर, ठीक है। I just checked on Google, Pangong Tso is salt water lake. I will get back to it, okay. मैं देख लूंगा एक बार उसको जितेंद्र, ठीक है। गूगल में बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो कि करेक्ट नहीं भी होती हैं, ऑलराइट। चलिए इसी के साथ साथ अगर मैं बात करें आपका सांभर लेक की, अच्छा एंडोरिक लेक है, अगर एंडोरिक लेक होगी तो वो सॉल्ट वाटर होगी बिल्कुल, ठीक है। तो because Pangong Tso is endorheic lake तो ऑफकोर्स वहां पर सॉल्ट कंटेंट ज्यादा होगा जितेंद्र, ऑलराइट। इसी के साथ साथ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेक जो है दैट इज सांभर लेक. अगर आप यहां पर देखेंगे तो सांभर लेक आपको दिखाई देगी। सांभर लेक जो है ये आपका रामसर साइट है, it is a Ramsar site जो कि आपका जो राजस्थान में लोकेटेड है। साथ ही साथ अगर हम बात करें यहां पर largest inland salt water lake है इंडिया की, ठीक है, जो भारत के मुख्य भूमि के अंदर स्थित है, ठीक है, भीतर स्थित है।
तो बाकी जितनी भी आपका सॉल्ट वाटर लेक्स है वो जनरली आपका कोस्टल रीजन्स में है, लेकिन अगर इनलैंड वाटर की बात करें, इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक की बात करें, तो उसमें आपका सबसे बड़ी जो लेक है दैट इज सांभर लेक। इसी के साथ अगर बात करें यहां पर आपका जो है वी हैव डिफरेंट रिवर्स जो कि यहां पर ड्रेन करती हैं, जिसमें आपका मंथा है, रूपनगढ़ नदी है, साथ ही खारी नदी है, खंडेला है, मेता है और समोद नदियां हैं। ये सभी की सभी अपना जो है पानी वो इसमें आपका जो है डालती हैं। इसके बाद फिर हम बात करें आपका जयसमंद लेक है। जयसमंद लेक ये आपका जो है आ, राजा थे, राजा जय सिंह, उदयपुर के राजा थे, उनके द्वारा आपका बनाई गई थी। ये भी आपका आर्टिफिशियल लेक है। जयसमंद लेक की बात करें तो आर्टिफिशियल लेक है, इसको धेबर लेक भी कहा जाता है, धेबर झील भी आपका कहा जाता है। वर्ल्ड की ओल्डेस्ट हिस्टोरिकल लेक है, ध्यान रखिएगा, वर्ल्ड की ओल्डेस्ट हिस्टोरिकल लेक है। एंड साथ ही साथ इंडिया में जो आर्टिफिशियल लेक्स है उनमें आपका सेकेंड लार्जेस्ट भी है, ठीक है, सेकेंड लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है। राजा जय सिंह ने इसका निर्माण कराया था, आपका जो है जो राजा थे उदयपुर के। संजीव जय हिंद, गुड इवनिंग। और इसके बाद फिर हम बात करें आपका हुसैन सागर लेक है। हुसैन सागर लेक बेसिकली आपका तेलंगाना में लोकेटेड है, ठीक है। तेलंगाना में यह आपका हैदराबाद और सिकंदराबाद को अलग करती है, जो कि आपके ट्विन सिटीज भी कहलाए जाते हैं। तो सिकंदराबाद और हैदराबाद है, दोनों आपके जो है वो अलग होते हैं, किससे? हुसैन सागर लेक से। तेलंगाना में लोकेटेड है, हार्ट शेप्ड है। आप अगर देखें तो इसका जो शेप है लगभग आपका हार्ट की शेप में है। तो ये आपका हार्ट शेप लेक है जिसको इब्राहिम कुली कुतुब कुतुब शाह ने 1563 में इसका जो है आपका निर्माण कराया था। और ये आपका मूसी रिवर से आपका फेड होती है। मूसी रिवर जो है वो आपका इसमें आपका गिरती है। इसी के साथ साथ इस पे आपका जो है थर्मल पावर स्टेशन भी आपका बिल्ड है, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपका यहीं पर हुसैन सागर थर्मल स्टेशन है, थर्मल पावर स्टेशन है, जो कि हमारे साउथ इंडिया का सबसे पहला आपका पावर थर्मल पावर स्टेशन भी था। CDS के मैथ्स की क्लास कब होती है? तो आज आपका जो है CDS तो रही, लेकिन सीएपीएफ का मैराथन होगा। Will have the marathon for the CAPF, जो कि शाम को सात बजे होगा। इसी के साथ साथ आपको यह भी बता दूं कि शाम को छह बजे हम आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट लेकर आ रहे हैं। ऑलराइट, तो यहां पर अगर हम देखें तो we are talking about the Hussain Sagar lake. इसके बाद अगर हम बात करें वेमनांद लेक की, तो वेमनांद लेक आप यहां पर देख सकते हैं। मैंने अभी आपको बताया था जितने भी आपके बैक वाटर्स हैं केरला में उनको कयाल कहा जाता है। वेमनांद लेक जो है वो इंडिया की लॉन्गेस्ट लेक है, सबसे लंबी आपका झील है। अगर हम बात करें वेमनांद लेक की, केरला में आपका लोकेटेड है, सेकेंड लार्जेस्ट रामसर वेटलैंड भी है आफ्टर सुंदरबन। सुंदरबन के बाद जो दूसरी सबसे बड़े आपका जो है वेटलैंड है, रामसर वेटलैंड है, वो आपका जो है वेमनांद लेक है। और यहीं पर आपका जो है नेहरू ट्रॉफी ऑर्गेनाइज की जाती है। नेहरू ट्रॉफी जो कि आपका बोट रेस के लिए होती है, ठीक है, यहां पर बोट रेस ऑर्गेनाइज की जाती है और वो आपका नेहरू ट्रॉफी कहलाती है। तो वेमनांद लेक बहुत इंपॉर्टेंट है आपका जो है इन केरला।
इसके बाद अगर हम बात करें आपका केरला में ही तो षष्ठम कोटा है। षष्ठम कोटा के साथ साथ अष्टमुदी लेक भी आपका यहीं पर लोकेटेड है। जो षष्ठम कोटा लेक है वो बेसिकली आपका जो है षष्ठ टेंपल है आपका, उससे आपका जो है इसका नाम पड़ा है षष्ठम कोटा। और अष्टमुदी लेक जो है वो भी आपका यहां पर है। अष्टमुदी लेक में कल्लड़ और पलिचल नदियां जो है वो आपका यहां पर ड्रेन करती है, अपना पानी जो है इसमें देती हैं। इसके बाद फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेक की बात करें तो सेला लेक बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर सेला पास भी है, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपका, यहां पर सेला पास भी आपका लोकेटेड है। अरुणाचल प्रदेश में आपका सेला लेक लोकेटेड है, वहीं पर सेला पास भी है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं आपका तो यहां पर आपका बॉर्डर है तवांग का और वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट का, तो उनके बीच में आपका जो है लोकेटेड है तवांग और वेस्ट कामेंग के बीच में। विंटर्स में आपका फ्रीज हो जाती है और साथ ही साथ यहां पर जो नदियां हैं, यहां पर नुरानंग नदी है जो आपका यहां पर ड्रेन करती है, इसमें आपका पानी जो है वो आपका छोड़ती है। एंड ये जो नुरानंग नदी है ये आपका जो है तवांग नदी की आपका ट्रिब्यूटरी है। यहीं पर आपका जो है अगर आप देखें तो we have a tunnel also, Sela tunnel जो कि आपका कंस्ट्रक्ट हो रही है। यहां पर दो टनल्स आपका कंस्ट्रक्ट होंगी और ये आपका जो डिस्टेंस है, ठीक है, जो एग्जिस्टिंग जो रोड है इन दोनों को कनेक्ट करेगी। यहां पर आप देख सकते हैं ये आपका जो है this tunnel is getting constructed, ठीक है। तो ये आपका जो मूवमेंट है अरुणाचल में, उस मूवमेंट को और ज्यादा फास्ट कर देगी। इसके बाद फिर हम चोलामू लेक की बात करते हैं। चोलामू लेक जो है वो आपका सिक्किम में है। ये जो चोलामू लेक है ये आपका हमारे इंडिया की हाईएस्ट लेक है, ठीक है। इंडिया की जो हाईएस्ट लेक है that is Cholamu lake. इसको सो लामू भी कहा जाता है, सो लामू कहा जाता है। हाईएस्ट लेक है इंडिया की, सिक्किम में लोकेटेड है। इसमें जेमू ग्लेशियर का पानी आकर मिलता है। जेमू ग्लेशियर जो है वो आपको इसका फेड करता है। जेमू ग्लेशियर के साथ साथ अगर मैं बात करूं कांगसी ग्लेशियर है या पोनहुरी पोहनरी ग्लेशियर है, ये दोनों ग्लेशियर पोहनरी है और जेमू है, दोनों का पानी आकर चोलामू में मिलता है और चोलामू से फिर आपका तीस्ता नदी जो है वो आपका फ्लो करना शुरू कर देती है। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट भी है आपका या सोर्स भी है किसका, तीस्ता नदी का। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, काफी इंपॉर्टेंट है चोलामू लेक, ठीक है। इसके बाद फिर अगर हम बात करें आपका तो next lake is Lonar lake. India में अकेली जो क्रेटर लेक है that is Lonar lake, ठीक है। लोनार के अलावा और कोई भी क्रेटर लेक नहीं है। Only existing crater lake in India जो कि मीटराइट इंपैक्ट से आपका बनी थी। आप अगर देखें तो एक जो है उल्का पिंड जो है वो आकर यहां पर गिरा और इसकी वजह से ये गड्ढा हो गया। ये गड्ढा होने के बाद यहां पर पानी भर गया जिसकी वजह से लोनार लेक का फॉर्मेशन हुआ है। यहीं पर लिटिल लोनार भी आपका है, ठीक है। और ये मीटराइट क्रेटर की वजह से बना है। Notified national geo heritage monument भी इसको घोषित किया गया है। तो महाराष्ट्र में बुल्दाना जिला है, बुल्दाने जिले में आपका जो है लोनार लेक लोकेटेड है। <clears throat> ठीक है, इसके बाद फिर हम बात करें नेक्स्ट लेक की, तो यहां पर आप देख सकते हैं सारी लेक्स जो कि आपका इंपॉर्टेंट लेक्स है। ठीक है, अगर हम यहां पर देखें तो शुरुआत करते हैं ऊपर से, ये सारी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं। आपका लद्दाख में पंगोंग सो सो मोरीरी है, उसके बाद जो है आपका जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहां पर वूलर और डल लेक है। फिर चंडीगढ़ में आपका जो है सुखना लेक है, ये आपका इट इज आर्टिफिशियल लेक, ये भी आपका जो है कृत्रिम uh, जो है आपका झील है। सांबर लेक की बात करें ये राजस्थान में है अलॉन्ग विद पुष्कर लेक। फिर अगर हम बात करें आपका जो है गुजरात की तो नल सरोवर लेक है। मध्य प्रदेश में इंपॉर्टेंट लेक है भोजताल। उसके बाद महाराष्ट्र की बात करें तो लोनार लेक है, जो मैंने आपको बताया कि ये कैसी है, क्रेटर लेक है। ठीक है, इसी के साथ साथ आपका सलीम अली लेक है, ये भी आपका महाराष्ट्र में है। यहां पर आपका एक बर्ड सेंचुरी भी लोकेटेड है। जो सलीम अली लेक है यहीं पर सलीम अली बर्ड सेंचुरी जो है वो आपका बनाया गया है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसी के साथ साथ अगर हम बात करें आपका तो आप केरला में देख सकते हैं वेमनान, षष्टम कोटा और अष्टमुदी लेक है, काफी इंपॉर्टेंट है। फिर आंध्र प्रदेश की बात करें तो पुलिकट और कोलेरू है, कोस्टल लेक्स है, ये आपका जो है बैक वाटर लेक्स है यानी कि लगून्स है। फिर आपका जो है हुसैन सागर लेक तेलंगाना में है, चिल्का लेक आपका उड़ीसा में है। साथ ही साथ अगर हम बिहार की बात करें तो कंवर लेक है, भीमताल आपका उत्तराखंड में है, असम में दीपोर बील है, हाफलोंग लेक आपका असम में है, लोकटक लेक मणिपुर में है। काफी इंपॉर्टेंट लेक है लोकटक लेक, क्योंकि यहीं पर आपका फुमडीज पाए जाते हैं, फुमडिस यानी कि फ्लोटिंग आइलैंड्स पाए जाते हैं। और यहीं पर आपका जो है लोकटक लेक में ही केबुल लामजाओ जो है नेशनल पार्क वो आपका बनाया गया है। ठीक है, उमियम लेक जो है वो आपका मेघालय में है। ये सारी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं जो कि आपका इंडिया में है। ठीक है, तो आप यहां पर देख सकते हैं जो लार्जेस्ट लेक्स है, टेन लार्जेस्ट लेक्स जो इंडिया में आपका है वो शुरू होती है आपका वेमनान, चिल्का, शिवाजी सागर, इंदिरा सागर, पंगोंगसो, पुलिकट, सरदार सरोवर लेक, नागार्जुना सागर, लोकटक लेक और वूलर लेक। ऑलराइट, तो यहां पर एक बार फिर आप देख सकते हैं जितनी भी हमारी जो मेजर लेक्स है वो आपका जो है मैप में दी गई है। Is there any crater lake in the world? Crater lakes बहुत सारी हैं, जैसे मैंने आपको बताया टिटिकाका जो है, Titicaca is a crater lake है ना, जो टिटिकाका है लेक टिटिकाका साउथ अमेरिका में है। ठीक है, एंडीज में आपका एंडीज माउंटेन्स में है, वो आपका क्रेटर लेक है। लेकिन क्रेटर लेक जो है वो आपका बनती किस वजह से? वो आपका वॉल्केनोज की वजह से भी बन सकती है, मीटराइट इंपैक्ट की वजह से भी बन सकती है। ठीक है, प्लीज AFCAT की भी सीरीज शुरू करो। बिल्कुल डोंट वरी रवि, AFCAT के लिए भी सीरीज शुरू करेंगे। बिल्कुल सारे जितने भी आपके एग्जाम है, चाहे AFCAT है, चाहे CDS है, चाहे सीएपीएफ है, हर किसी के लिए आपका जो है सीरीज शुरू की जाएगी, डोंट वरी। ऑलराइट, तो आप यहां पर देख सकते हैं सारी लेक्स मेजरली आपका जो है जितनी भी आपका लेक्स है, मेजर लेक्स है, वो सभी के सभी आपका यहां पर दी गई हैं। लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक जो आपका राजस्थान में है, आप देख सकते हैं राजसमंद लेक है।
ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं largest fresh water lake in India, वो आपका वूलर लेक है, ठीक है। प्लस अगर हम बात करें आपका तो यहां पर देख सकते हैं चिल्का लेक या आपका लार्जेस्ट लगून या सॉल्ट वाटर लेक है इंडिया में। प्लस अगर हम बात करें आपका largest lake of east north east India Loktak lake है, ठीक है, जो आप यहां पर देख सकते हैं। एंड प्लस बाकी सारी जो इंपॉर्टेंट लेक्स है वो भी आपको मैप में दिख जाएंगी। ऑलराइट, तो I hope आपको जो है ये सारी लेक समझ में आई होंगी। Please join me on the Telegram for daily quizzes, साथ ही LIVE Classes, free PDFs, daily PYQs और लाइव इंटरेक्शन के लिए भी। इसी के साथ साथ आज मैं आपको और एक चीज बता दूं, आज का जो हमारा प्रोग्राम है, ठीक है, टुडेज प्रोग्राम हमारा क्या है, तो सबसे इंपॉर्टेंट तो यह है कि 6 पीएम हम आपके साथ आ रहे हैं ऑन यूट्यूब, ठीक है, और यूट्यूब पर एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट हम करने वाले हैं। There is a very big announcement, तो इसके लिए हमारे साथ जरूर जुड़िएगा, ठीक है। बहुत बड़ा अनाउंसमेंट आपका होने वाला है, ठीक है, बिगेस्ट, बिग नहीं बिगेस्ट कहूंगा, बिगेस्ट अनाउंसमेंट जो है वो हम करने वाले हैं। इसके बाद 7 पीएम मैं आपसे मिलूंगा ऐप पर, ठीक है, ऐप पर विल कंडक्ट द क्विज, ठीक है, 7 बजे आपका क्विज कंडक्ट करूंगा ऐप पर, और ये क्विज जो है वो आपका होगा रिलेटेड टू द लेक्स, जो हमने लेक्स आज पढ़ी है उससे रिलेटेड आपके किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो हम आपका कवर करेंगे ऑन द एप्लीकेशन, ठीक है। तो अभी ये आपको करना है कि अभी दोबारा से हमारे साथ जुड़ना है शाम को 6 बजे, बहुत बड़े अनाउंसमेंट के साथ हम आपके साथ जो है जुड़ेंगे और आपकी जो तैयारी है, ठीक है, जो आप ज्वाइन करना चाहते हैं डिफेंस फोर्सेस को, उसको बहुत आसान कर देंगे, ठीक है, बहुत आसान आपके लिए हो जाएगा। आज के अनाउंसमेंट के बाद आपको समझ में आएगा कि आपके लिए BYJU'S Exam Prep लगातार लगा हुआ है, ठीक है, लगातार आपके सामने। टेलीग्राम चैनल आईडी किस नाम से है, तो बेटा टेलीग्राम आईडी ये आपके सामने B H A N W A R S I N G H S I R O H I, ठीक है। तो आप जो है मेरे को सर्च कर सकते हैं बी एच ए एन, ध्यान रखिएगा एन आता है मेरे स्पेलिंग में, भंवर सिंह सिरोही, ऑलराइट। इस नाम से आपको जो है आप अगर सर्च करेंगे, ठीक है, आपको क्या करना है, टी ब्राउजर पे सिर्फ इतना लिखना है, T dot me slash Bhanwar Singh Sirohi, तो आपको जो है मेरा वाला टेलीग्राम चैनल दिख जाएगा। ये टेलीग्राम चैनल जो है किस नाम से है, तो नाम भी मैं आपको बता दूं, GK and GS by Bhanwar sir, ठीक है, इस नाम से आपको ये चैनल दिखेगा, GK and GS by Bhanwar sir, और इसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यहां पर ही आपको जो है सारी पीडीएफ मिलेगी, आज की जो पीडीएफ है ये भी आपको वहीं पर मिलेगी, ठीक है। जितनी भी पीडीएफ्स हैं फ्री पीडीएफ्स के लिए, साथ ही साथ आपका LIVE Classes के लिए, अपडेट्स के लिए, प्लस आपका जो है डेली पीवाईक्यूज और लाइव इंटरेक्शन के लिए, क्विजेस के लिए आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पर। Okay, so that would be all in this session. अगर कोई भी डाउट है तो आप कॉल कर सकते हैं 9650052904, ये हमारा नंबर है। आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं 6 बजे आपसे, ठीक है, शाम को 6 बजे आपसे मुलाकात होगी।
और एक बहुत बड़े अनाउंसमेंट के साथ आपके साथ मिलेंगे। प्लस साथ ही साथ अगर मैं बात करूं आपका तो सात बजे इस टॉपिक से रिलेटेड, लेक से रिलेटेड आपका जो है पूरा कंप्लीट हम क्या करने वाले हैं, क्विज कंडक्ट करने वाले हैं ऐप पर, तो वहां पर भी मुलाकात होगी। So that would be all. Thank you, bye bye, take care and जय हिंद। Thank you guys.